नमस्कार, अब बात करते हैं कोटा के पर्यटन स्थलों की। कोटा के पर्यटन स्थलों की बात करते हैं। कोटा बैराज सबसे पहले। कोटा बैराज राजस्थान राज्य में चंबल नदी पर निर्मित सबसे महत्वपूर्ण जल संग्रह स्थलों में से एक है। वर्षा ऋतु में इसके बड़े फाटकों के माध्यम से तेज प्रवाह युक्त जलधारा के मनमोहक दृश्य को देखने के लिए पर्यटक लालायत रहते हैं। बैराज के पास भगवान शिव का कंसवा मंदिर एक दर्शनीय स्थल है, जहां एक दुर्लभ चौमुखी शिवलिंगी शिवलिंग स्थापित है ना। मुकंदरा बाघ अभ्यारण्य, मुकंदरा बाघ अभ्यारण्य की बात करें तो कोटा से लगभग 50 किलोमीटर की दूरी पर रावत भाटा मार्ग पर सेलजर तथा कोलीपुरा गिरधरपुरा होते हुए दर्रा गांव तक तथा कोटा से 50 किलोमीटर झालावाड़ रोड पर दर्रा गांव से कोलीपुरा सेलजर तक इस बाघ अभ्यारण्य का दृश्य अवलोकन किया जा सकता है। यह अभ्यारण्य सघन वन क्षेत्र है यहाँ का। यहाँ पैंतर भालू, हिरण, जंगली सुअर, लोमड़ी, सियार काफ़ी संख्या में देसी और प्रवासी पक्षियों को देखा जा सकता है। जगमंग जग मंदिर महल देखें। कोटा महाराव दुर्जन सिंह जी की महारानी तथा उदयपुर की राजकुमारी ब्रज कंवर जी ने इस कृत्रिम जलाशय किशोर सागर और जगमंदिर का निर्माण जो है सत्रह सौ तैंतालीस पैंतालीस ईस्वी के मध्य करवाया था। किसने करवाया था जगमंदिर का? कोटा महाराव दुर्जन साल सिंह जी की महारानी और उदयपुर की राजकुमारी ब्रज कंवर जी ने, है ना। किशोर सागर कोटा शहर के मध्य स्थित है। यहाँ पर पर्यटकों हेतु power motor boat, jet ski और बच्चों हेतु अन्य जल क्रीड़ाओं में water zorbing ball, banana boat आदि की सुविधा उपलब्ध है। इसके अतिरिक्त यहाँ पर सायंकाल laser film and sound show का आयोजन किया जाता है। ये स्थान कोटा का प्रमुख पर्यटन स्थल है। अभेड़ा महल, अभेड़ा महल, अभेड़ा महल का निर्माण अठारहवीं शताब्दी में करवाया गया था। यहाँ महल जो है महल शाही आराम शाह की दृष्टि से कोटा से आठ किलोमीटर की दूरी पर निर्मित कराया गया था, जिसमें राजकुमारी धीर दे द्वारा पानी का कृत्रिम जलाशय निर्मित कराया गया था, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा वन्य जीव एवं पक्षी इस ओर आकर्षित हो सके। महाराव उमेद सिंह द्वितीय के शासनकाल में इस जलाशय में मगरमच्छ की विभिन्न प्रजातियों को पाला जाता था तथा अभेड़ा का तालाब इसी के कारण प्रसिद्ध था।